स्वागत है आप सभी लोगों का मेरे चैनल science to technology में। मैं anupamvipul आप सभी लोगों का स्वागत करता हूं आज के शो science Thursday में। आज हम लोग बात करेंगे bio Ethanol के बारे में। तो आइए समझते हैं। तो सबसे ये Problem क्या है? तो तुम्हारे पास दो Problem है। पहला Problem है कि हमें लिक्विड fuel चाहिए। लिक्विड हाइड्रोकार्बन का कोई अल्टरनेट नहीं है जो उसके आसपास भी आता है। इलेक्ट्रिक नहीं आ सकता, हाइड्रोजन नहीं आ सकता, कुछ भी आप ट्राई कर लीजिए उसके आसपास भी नहीं आ सकता। लेकिन Problem है कि हम लोग जो फॉसिल fuel इस्तेमाल कर रहे हैं वो हमें नुकसान पहुंचा रहा है। तो फॉसिल ये बात जो है ये हमें फॉसिल बना देगा अगर हम लोग इसको कंटिन्यूसली यूज़ करते रहे। दूसरा, हमारे दुनिया का एग्रीकल्चरल आउटपुट बहुत है, क्योंकि ऑब्वियसली करोड़ों लोगों को खिला रहे हैं, अरबों लोगों को खिला रहे हैं, तो उसका वेस्ट भी बहुत ज़्यादा है। तो यहाँ दो Problem है, हमें ईंधन चाहिए, हमारे पास वेस्ट बहुत बन रहा है। दूसरा, इंडिया के केस में या मेजॉरिटी सब, मतलब 200 देश है उसमें से मेजॉरिटी देश का हालत ये रहता है कि वो फॉरेन ऑयल पे डिपेंडेंट रहते हैं, भैया हमें तेल दे दो नहीं तो हम लटक जाएंगे, जो कि अभी इंडिया के साथ हो रहा है। तो ये समझना बहुत ज़रूरी है कि हम पूरी तौर से एक नेशनल सिक्योरिटी के तौर पर देखें तो मतलब लटके भरे हुए हैं। और हिसाब ये समझिए कि हमारे पास अभी के टाइम में कोई ऐसा सोल्यूशन नहीं है जो अच्छा ये लगा देते कुछ साल में सॉर्ट हो जाएगा। तो हम लोग बहुत लुचपुच जगह पे लटके हुए हैं जहाँ पे सिर्फ मांग रहे हैं भैया तुम दे दो, तुम दे दो, तुम दे दो, या ये कर दो वो कर दो, मतलब कोई सॉलिड कॉन्क्रीट ऑप्शन नहीं है। ये दो बड़े समस्या के लिए। तो समस्या का समाधान आता है Ethanol के रूप पे। तो Ethanol है क्या? Ethanol सीधा तौर पे जो अल्कोहल आप पीते हैं वही है, और इसका केमिकल फार्मूला है सी टू एच सिक्स और ओ। तो ये समझिए अल्कोहल इसीलिए कहा जा रहा है, ये हाइड्रोकार्बन नहीं है क्योंकि इसमें ऑक्सीजन घुसा हुआ है। तो ऑक्सीजन और हाइड्रोजन घुसता है तो उसे अल्कोहल ग्रुप करते हैं। तो इसमें सी टू है, सी थ्री है, सी फोर है। तो ये जैसे आपका हाइड्रोकार्बन का चेन लंबा होता जाता है, इसका भी चेन लंबा होते जाता है। तो ये समझना बेहद ज़रूरी है कि ये अल्कोहल ग्रुप में आता है, ना कि हाइड्रोकार्बन ग्रुप में। और ये समझिए कि इसका ये चूँकि सी टू ही है, लेकिन जबकि सी टू अगर आप हाइड्रोकार्बन में देखें तो गैस रहता है। सी वन गैस रहेगा, सी टू गैस रहेगा, सी फाइव सिक्स तक में भी वो गैस रहेगा, भले उसे आप प्रेशर में करके आप ये कर सकते हो, जैसे प्रोपेन, ब्यूटेन, ये सबको आप ये कर सकते हो, प्रेशर में डाल के लिक्विफाई कर सकते हो। ये सी टू से ही लिक्विड फॉर्मेट में आ जाता है। तो इसका ये फ़ायदा कि नॉर्मल सिचुएशन में ये लिक्विड रहेगा, ठीक है, बल्ले बल्ले। इसका भरपुष्ट इस्तेमाल है, बम बम इस्तेमाल किया जाता है इसका। इसका मेडिसिन वर्ल्ड में खूब इस्तेमाल होता है, इंडस्ट्रियल सेक्टर में काफ़ी इस्तेमाल होता है। और ये बात एक से एक खतरनाक बात है कि ये जलता है तो दिखता नहीं है किसी को। ये है एफ वन में पहले एक बार Ethanol पूरा यूज़ किया जा रहा था, आग लगा, किसी को दिख नहीं रहा है आग। और ऐसा क्यों है? क्योंकि बात इसका फ्लेम एकदम कलरलेस होता है। आ, मतलब अब इंस्ट्रक्शन दिया है कि आपको शक भी हो रहा है कि आग है तो सीधे पूरा कवर कर दो, देखने का कोशिश मत करो कि किसको आग लगा, कहाँ लगा है। उस टाइम नहीं पता था, मतलब इसी एक्सीडेंट के बाद पता चला कि नहीं, अगर Ethanol इस्तेमाल किया जा रहा है उसका आग लगता है, शक होता है आपको कि शायद आग है, सीधा डाल डाल दो पूरा सीधा। और रिसेंटली बाद में जब हाई ऑक्टेन fuel इस्तेमाल करने लगे, एक दो एक्सीडेंट हुआ तो उसमें सीधा ट्रेनिंग दिया गया था, भैया सीधे पानी में डुबाओ, दाएं बाएं मत करो, सीधे डुबाओ, देखो मत कि आग कहाँ है, क्योंकि दिखता नहीं है आग इसका। तो ये समझना थोड़ा ज़रूरी है। ये हुआ Ethanol केमिस्ट्री लेवल पे।
अब बात करते हैं इसे हम लोग बनाएं कैसे। तो थैंकफुली ये वैसा technology है जिसको हम लोग हज़ारों लाखों साल से बनाते आ रहे हैं, यानी कि दारू बनाना अपने को आता है, दारू अपने बना लेंगे। तो यहाँ पे समझिए इसका तो हमारे पास बहुत बढ़िया एक्सपीरियंस है। तो बना कैसे रहे, तो यहाँ पे समझिए फर्मेंटेशन कर रहे हैं। हमारा मेन औजार है फर्मेंटेशन, और यहाँ पे हम लोग यीस्ट का इस्तेमाल करेंगे, यानी बायोलॉजिकल प्रोसेसेस का इस्तेमाल करके ये काम कर रहे हैं। तो हो क्या रहा है, हो ये रहा है कि आप शुगर उठा रहे हैं, सिक्स कार्बन शुगर जनरली, और इसे आप Ethanol और कार्बन डाइऑक्साइड में ब्रेक कर दे रहे हैं, और Ethanol आपका मेन इंग्रेडिएंट बन जा रहा है जिसे आप इस्तेमाल करेंगे। और इसको करने के लिए बहुत ज़्यादा चीज़ नहीं चाहिए। थैंकफुली ये ऐसा चीज़ जो नेचर में बहुत आसानी से होता है। थोड़ा सा बटर मसाला लगे, यानी कि आपको yeast under favourable thermal condition, यानी कि डिपेंड करता है कौन सा यीस्ट वेराइटी है, कितना शुगर कॉन्सेंट्रेशन है। जनरली कहा जाता है around thirty six degree Celsius to fifty degree Celsius पे आपको रखना होता है। वो आराम से, मतलब आपको ऑब्वियसली यीस्ट वेरिएंट क्या है, क्या कॉन्सेंट्रेशन, उसके हिसाब से आपको टेम्परेचर मिल जाएगा, उतना पे रखिए, आराम से ये Ethanol बनने लगेगा। और हिसाब ये समझिए, ये हुआ एकदम सिंपल वाला Ethanol, ये मतलब दारू ऐसे ही बनता है। इसे आप ऑलमोस्ट किसी भी चीज़ से बना सकते हैं, इसमें शुगर कॉन्सेंट्रेट, जैसे शुगर केन हो जाए, कॉर्न हो जाए, वीट से भी आप बना सकते हैं अगर चाहें तो, बट उतना इफेक्टिव नहीं रहेगा। मतलब आप इनपुट टू आउटपुट देखोगे ना कि मतलब आपने थर्टी टन डाला तो कितना लीटर निकल रहा है, उस हिसाब से देखिएगा तो मतलब शुगर केन और कॉर्न काफ़ी अच्छा माना जाता है, बाकी सब बहुत नीचे रहता है तो इसलिए यूज़ नहीं करते। करने का आप कर सकते हो। और इसके नेक्स्ट जनरेशन पर मेहनत किया जा रहा है कि सेल्यूलोज को इस्तेमाल करके कर सकें, क्योंकि सेल्यूलोज को अगर इस्तेमाल करें तो सेल्यूलोज का सप्लाई बहुत बड़ा है। मतलब आपका शुगर का जो सप्लाई है, चाहे वो शुगर केन से हो चाहे वो कौन से हो, वो बहुत बड़ा नहीं है। लेकिन अगर सेल्यूलोज करते हैं, बम बम सप्लाई है, और ये वेस्ट में सबसे ज़्यादा पाया जाता है क्योंकि सेल्यूलोज को डाइजेस्ट करना बहुत मुश्किल है। तो सेल्यूलोज का सप्लाई अनंत है, तो उसका है कुछ कुछ मेथड हैं उसे, लेकिन बहुत कम ही मेथड है जो इस तरह का लार्ज स्केल पे इस्तेमाल किया जाता है। तो ये समझिए प्रोसेसेस के बारे में समझिए। मेन है मेटा, ये मेटाबोलाइजेस शुगर और Ethanol और कार्बन डाइऑक्साइड आउटपुट निकलता है, फर्मेंटेशन उस Process को कहा जाता है, और यीस्ट जनरली इसको संभालता है। तो बात करते हैं ये सारा समस्या सॉल्व कर देता है नहीं, इसमें यहाँ समझना बहुत ज़रूरी है। मैं बार बार तो हाइड्रोकार्बन जितना पावरफुल कोई नहीं होता। ये अल्कोहल है, ऑलमोस्ट सेम चीज़ है, लेकिन उससे बहुत कम पावर है। कितना कम पावर है? 21 मेगा जूल पर लीटर होगा वर्सेस 34। यानी कि अगर आप 100% ये इस्तेमाल कर रहे हैं, क्या बोलते हैं, 100% आपका ethanol fuel के तौर पर इस्तेमाल किया जा रहा है, आपका गाड़ी का टंकी बार बार खाली होने लगेगा। तो ये समझना बहुत ज़रूरी है क्योंकि इसमें एनर्जी है ही नहीं। मतलब जैसे डीजल का टंकी भरा जाता है ट्रेन सबके केस में, वो काफ़ी दूर तक चलता है, तब जाके उसका टंकी को दोबारा फिल किया जाता है। Ethanol पे करेंगे वो बहुत दूर जा नहीं पाएगा। लेकिन हाँ, Ethanol में एक खासियत है उसकी केमिस्ट्री के कारण कि इसमें इसे कहा जाता है ऑक्टेन बूस्टर, यानी कि ये जलने में काफ़ी मदद करता है। इसीलिए fuel में ऐड कर, पहले पहले रेसिंग में ऐड किया जाता था, बाद में इन्वायरमेंटल तौर पे ऐड करने लगे। ये थोड़ा सा बर्न इफिशिएंटली होता है, कार्बन मोनोऑक्साइड का प्रोडक्शन कम कर देता है। तो ये ये इसका एक बेनिफिट है। लेकिन टोटल एनर्जी अगर आप देखिएगा, यानी कि आपके पास एक बम बम इंजन है, बम बम ताकत निकालना है, बम बम वजन खींचना है, तो भैया बात मत करो इससे। क्योंकि इसीलिए आप सुनते होंगे कि Ethanol को हमेशा पेट्रोल में क्यों मिक्स किया जा रहा है, डीजल क्यों नहीं कर रहे हैं। ऐसा नहीं है कि नहीं कर सकते, लेकिन जनरली डीजल बहुत ऊपर है, पर ये Ethanol उतना ऊपर नहीं जा सकता। और मिक्स करके तो लिटरली लोग बोलेंगे भैया हमारा गाड़ी का माइलेज काहे कम हो गया है, कहा तो भैया fuel में एनर्जी है ही नहीं तो कहाँ से निकालेगा।
तो वही समझिए, डीजल को नहीं टच कर सकता और जेट fuel को भी नहीं कर सकता। क्या ये सब दोनों की जगह पे आप इस्तेमाल कर सकते हैं? हाथ पैर मार के हाँ, लेकिन मतलब एक्सपेक्ट मत केमिस्ट्री लेवल पे नहीं है। तो ये हो गया आपका सबसे। और दूसरी बात, जब भी ये लोग करते हैं तो हमारे पास फार्म लैंड का समस्या आ जाता है कि भैया हम उतना फार्मिंग करेंगे कहाँ से, क्योंकि अगर आप पूरा इंडिया का सारा क्रॉप्स को हटा दो, सारे क्रॉप्स, फूड क्रॉप्स को लो स्वाहा कर दो, कॉटन क्रॉप्स को लो स्वाहा कर दो, हर क्रॉप को स्वाहा कर दो, उसके बाद सब जगह पे सिर्फ शुगर क्रॉप्स डालो जिसमें आपका कॉर्न आता है, ये आता है, मतलब जिससे आप fuel बना सकते हो, तो भी हमारे पास उतना fuel बनाने का कैपेसिटी होगा ही नहीं, हमारे पास उतना लैंड है ही नहीं। ये इसका सबसे बड़ा लिमिटेशन है। और 100% पेट्रोल यूज़, जैसे कि अभी हम लोग कह रहे हैं डाइल्यूट किया जा रहा है 7.5%, 7.8%, यूएस 10% पे काफ़ी टाइम से टिका हुआ 20 साल से लगभग। और अगर 100% करना चाहे ना तो यूएस कर सकता है, ना ब्राज़ील कर सकता, कोई नहीं कर सकता। ये समझना बहुत ज़रूरी है। और ब्राज़ील मतलब इसको ज़बरदस्ती का करने के चक्कर में पूरा का पूरा रेन फॉरेस्ट साफ कर दे रहा है, इतना लैंड है ही नहीं किसी के पास कि इसको लॉन्ग टर्म पे किया जा सके। और मैं सिर्फ पेट्रोल बात करूँ, पेट्रोल एक्चुअली कम खपत होता है, खपत होता है डीजल, डीजल आपका खपत होता है, आपका खपत होता है जेट fuel खपत होता है, भारी चीज़ में, भरपुष्ट चीज़ में जनरली हैवी हाइड्रोकार्बन खपत होता है, ये उतना है ही नहीं। तो इसमें बहुत सारा लिमिटेशन है। सबसे बेस्ट फायदा कि ये हमारे agricultural waste को अगर सही से मैनेज कर पाता है तो agricultural waste को ये बदल देता है fuel में, तो आपका वेस्ट की जगह पे आपको fuel मिल रहा है, वो बल्ले बल्ले आपने ऑर्गेनाइज किया था, लेकिन उससे हमेशा साइड इफेक्ट आता है, दाम भागने लगता है। दाम क्यों भागता है ये बात समझाना थोड़ा मुश्किल है, लेकिन आप ऐसे ध्यान दीजिए कि शुगर केन का एक दाम है, शुगर केन इतने दाम पे बेचा जा रहा है, लेकिन अब जो उसको खरीद रहा है कि वो उसने शुगर केन से चीनी निकाला, वेस्ट का उसने fuel बना डाला, तो उसका दाम बढ़ गया, तो वो शुगर केन ज़्यादा दाम पे खरीदने लगता है कि भैया हमें और शुगर केन दो ताकि सप्लाई हमारा अच्छा रहे। अब ये देखा देखी सारे फार्मर्स अपना सारा क्रॉप्स हटा के शांति से शुगर केन लगाते हैं क्योंकि इससे प्रॉफिट ज़्यादा होता है। और घूम फिर के ब्राज़ील के साथ भी यही हुआ, इसीलिए उनका खाना महंगा होने लग गया। और यूएस तो मतलब एकदम तबाही मचाने वाला बेवकूफ़ी कर डाला, तो उनको वो अब डिसाइड करने वाले हैं आने वाले एक दो साल में कि आगे ले जाना है कि नहीं इस पॉलिसी को। तो इसे आप वही समझिए, इसीलिए शुगर केन का दाम बढ़ने लगता है कि भैया इसका वेस्ट का भी यूज़ है तो उसका दाम ज़्यादा देते हैं कंपनी जो उसको मिल शुगर मिल कलेक्ट कर रहे हैं वो ज़्यादा दाम देते हैं, ज़्यादा दाम देते हैं तो सारे फार्मर बोलते हैं भैया हम काहे कॉटन लगाएं, हम काहे चावल लगाएं, हम काहे गेहूँ लगाएं, काहे हटाओ यार, लगाओ सीधे शुगर केन, पैसा मिलता है। जैसे बहुत लोग बंजर जमीन पर सीधे ये कहते हैं ना भैया फार्मिंग छोड़ो शांति से सोलर फार्म लगा दो, ये वही वही सबसे बड़ा इसका लिमिटेशन है, खतरा। तो यहाँ समझिए ये डेंजर बहुत सीरियस क्रिएट करता है, क्योंकि इससे ये चूंकि इतना बड़ा है ना, और ब्राज़ील के कारण हर कोई सोचता है कि ये हो जाएगा। पहली बात ब्राज़ील उतना बड़ा नहीं है, इंडिया के कंपेयर में तो ज़ीरो उसकी कमी है उसकी आबादी में, पहला तो वो बात। दूसरी बात इस पर लगता है ना कि इतना बड़ा मिलियन टन में बात होने लगता है तो लगता है कि अरे हम लोग बहुत है, ये मतलब एक नंबर में इंसानी का दिमाग नंबर नहीं अच्छा सकता, किसी का भी नहीं कर सकता, आप चाहे आइंस्टाइन ही क्यों ना हो, दिमाग नंबर नहीं हैंडल कर सकता, ह्यूमन ब्रेन नंबर नहीं हैंडल कर सकता, लेकिन फील होता है कि ये कर लेगा। तो ये बात समझ, समझना बहुत सीरियस बात है। दूसरी बात, क्रॉप का दाम भागने लगेगा, क्योंकि हर कोई अगर शुगर केन लगाने लगेगा तो भैया बाकी चीज़ का क्या होगा। और यहाँ पे ये समझिए शुगर केन जनरली लोग इसलिए प्रेफर करते हैं, कॉर्न तो सीधा नेगेटिव में चलता है, कॉर्न सीधा आपकी एनर्जी खाता है तब fuel में बदलता है, तो मतलब घुमा फिरा के कोई नुकसान हो रहा है तो सीधा तो वो हो गया, इसीलिए शुगर केन के पीछे सब लोग पड़े हैं। लेकिन ये समझिए इसका सबसे बड़ा साइड इफेक्ट है, इंसेंटिवाइज कर देता है डिफॉरेस्टेशन का, यानी भैया फॉरेस्ट हटा दो ना, फॉरेस्ट में किसको प्रॉफिट हो रहा है, फॉरेस्ट उड़ा दो। और फॉरेस्ट, फॉरेस्ट का इंपॉर्टेंस बहुत है आज के टाइम में, और वो कार्बन कैप्चर बहुत बड़ा होता है। अगर उतना कार्बन कैप्चर को आप सीधे स्वाहा कर दें, अब बचा क्या रहे हो, तो हिसाब वही रहता है। और इसको अगर मैथमेटिकली कंप्लीट किया जाए, साइंटिफिकली बैठ के कंप्लीट करें, नहीं आता एलजी के बगल में, एलजी सी वीड के बगल में नहीं आता, क्योंकि एलजी सी वीड हाइड्रोकार्बन देता है, अल्कोहल ग्रुप नहीं देता, हाइड्रोकार्बन देता है, उससे आप जेट fuel बना सकते हैं। और यहाँ पे ये समझिए सी वीड का कुछ कुछ वेरिएंट्स में ढंग से अगर Process किया जाता है वो क्रूड ऑयल देता है, मतलब सीधा आपको barrel the barrel crude oil मिलेगा और उसे उसी प्लांट में डालिए जो ऑयल प्रोसेसिंग प्लांट है, क्रूड ऑयल मिलता है। तो इसमें थोड़ा सा डेंजर है, इसीलिए इसको बिना सोचे समझे लगा देना हम लोग को बर्बाद कर सकता है कि मतलब बस ये लगा दो, सब लोग यही लगाने लगे, पता चला कि भैया खाने का सब चीज़ का दाम बढ़ गया, भैया हमें वीट बाहर से मंगाना पड़ रहा है, क्यों? क्योंकि मतलब हर फार्मर बोल रहा है भैया हम तो भूखे मर रहे हैं, हम क्यों मतलब गेहूँ चावल में पैसा बर्बाद करें, हम ये करते हैं, ला भैया गेहूँ चावल का दाम भाग गया। तो ये समझना बहुत ज़रूरी है, ये खतरनाक है, ये हो चुका है, ये बात समझना बेहद ज़रूरी है। इसमें आइडिया बहुत अच्छा है अगर सेल्यूलोज से करने लगे, लेकिन वो Process अभी भी कोई ढंग से नहीं ऑप्टिमाइज़ किया। मैंने नीचे एक तो कुछ साल पुराना प्लांट कर दिया जो इंडिया का प्लांट है, उन्होंने सेल्यूलोज का इस्तेमाल करके agricultural waste से बनाया। तो वही देखिए, लेकिन बात वही होता है ना कि जब आप ये प्लांट बनाते हो तो सब लोग बोलता है अरे प्लांट में आप काहे मेहनत करो, शुगर से बना लो ना, शुगर से ज़्यादा बनता है, सब लोग शुगर ही प्लांट करने लगते हैं। तो ये बहुत खतरनाक चाहिए, इस पर थोड़ा सा मतलब ग्रिप जो है बहुत अच्छा सा होना चाहिए, ग्रिप अच्छा नहीं है आप ले डूब सकते हो देश को। तो ये था मेरा प्रेजेंटेशन Bio-ETHANOL के बारे में। उम्मीद करता हूँ आपको अच्छा लगा, कुछ सीखने मिला, कुछ समझ में आया। अगर ऐसा है लाइक कर दे, दोस्तों शेयर कर दे, उससे मेरा काफ़ी भला होगा। नहीं अच्छा लगा, नहीं पसंद आया, कोई बात नहीं, आप डिसलाइक दबा सकते हैं। मैं कहूँगा डिसलाइक दो बार दबाएं, उससे मुझे पता चलेगा कितना नापसंद हुआ है। मैं आपसे कहूँगा कि कमेंट लेकर मैं हर कमेंट को पढ़ने की कोशिश करता हूँ। आपसे कहूँगा सब्सक्राइब कीजिए, बेल दबाइए अगर आप फ्री हैं तो। आपने मेरा वीडियो देखा, जान के मुझे बहुत खुशी हुई। धन्यवाद।